नमस्कार। LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। आइए विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित उन सूचनाओं पर नजर डालते हैं जिनका सीधा सरोकार आपसे है। विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित तमाम सूचनाओं में आपके लिए पहली महत्वपूर्ण सूचना बिहार से है। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में सात हजार पाँच सौ उनसठ नए पदों पर बहाली होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को राज्य परिषद की हुई बैठक में इस पर सहमति दी गई। कैबिनेट विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि राज्य के नए स्थापित 6,421 उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालयों में एक एक विद्यालय सहायक बहाल होंगे। नियत वेतन पर उनकी बहाली होगी और इन 6,421 स्कूल सहायकों के पद सृजन और उन पर सालाना खर्च होने वाली एक दशमलव दो सात अरब रुपए की स्वीकृति कैबिनेट ने दे दिया है। इसी तरह योजना एवं विकास विभाग और पीएचईडी में 350-350 कनीय अभियंता की नियुक्ति को मंजूरी मिली। इन पर छब्बीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ खर्च होंगे। योजना एवं बाल विकास के तहत एमपी एमएलए एमएलसी फंड से होने वाले विकास कार्यों के क्रियान्वयन, सुपरविजन और निगरानी के लिए 350 कनीय अभियंता की बहाली के लिए तकनीकी पर्यवेक्षक की आउटसोर्सिंग पर ली जाएगी। इन पदों पर काम करने वाले इंजीनियरों पर सालाना तेरह दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए खर्च की मंजूरी दी गई है। वहीं पीएचईडी में भी नल जल, सरकारी चापाकल और पेयजल की अन्य योजनाओं के क्रियान्वयन, सुपरविजन और निगरानी करने के लिए 350 कनीय अभियंता की बहाली के लिए तकनीकी पर्यवेक्षकों की सेवा आउटसोर्सिंग पर ली जाएगी। ग्रामीण कार्य विभाग में संविदा पर 231 सहायक अभियंताओं का नियोजन होगा। जननायक कर्पूरी ठाकुर छात्रावास एवं अन्य पिछड़ा वर्ग छात्रावास के संचालन के लिए इक्यानवे छात्रावास प्रबंधक के पद की सृजन की स्वीकृति दी गई है। वहीं बिहार स्वास्थ्य विज्ञान यूनिवर्सिटी पटना में प्रशासनिक कार्यों के संचालन के लिए पदाधिकारियों और कर्मियों के 60 पद सृजन की मंजूरी दी गई है। जल संसाधन विभाग के तहत छप्पन नए पदों के सृजन की स्वीकृति मिली है। और अब अगली सूचना है प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर डीएलएड प्रशिक्षित अभ्यर्थियों ने मंगलवार को छठवें दिन पत्थर गिरजाघर पर प्रदर्शन किया। इस बीच एक प्रतिनिधिमंडल ने उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में सचिव मनोज कुमार और उप सचिव शिवजी मालवीय से मुलाकात की। अभ्यर्थियों ने नवगठित आयोग पर 19 सितंबर को महाआंदोलन की घोषणा की है।
अगली सूचना उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड सिपाही भर्ती परीक्षा के लिए हुई लिखित परीक्षा की उत्तर कुंजी 11 सितंबर की सुबह जारी कर देगा। 23, 24, 25, 30 और 31 अगस्त की 10 पालियों के प्रश्न पत्र और उनकी उत्तर कुंजी बोर्ड की वेबसाइट पर देखी जा सकेंगी। अभ्यर्थी 11 सितंबर से 19 सितंबर की रात 12 बजे तक अपनी आपत्ति दाखिल कर सकेंगे। भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष राजीव कृष्ण ने बताया कि अगर अभ्यर्थी को कोई गलती पता चलती है तो वह अपनी आपत्ति साफ लिखावट के साथ ऑनलाइन दर्ज करा सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें 23 अगस्त को दोनों पालियों में परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी 11 सितंबर से 15 सितंबर की रात 12 बजे तक अपनी ऑनलाइन आपत्ति जमा कर सकते हैं। इसी तरह 24 अगस्त को परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी 12 से 16 सितंबर, 25 अगस्त को परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी 13 सितंबर से 17 सितंबर, 30 अगस्त को परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी 14 सितंबर से 18 सितंबर और 31 अगस्त को परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी 15 सितंबर से 19 सितंबर की रात 12 बजे तक आपत्ति दाखिल कर सकेंगे। अगली सूचना डीएलएड प्रवेश से संबंधित है। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी डीएलएड प्रशिक्षण सत्र 2024 के लिए आवेदन की प्रक्रिया 18 सितंबर से शुरू होगी। शासन से प्रवेश प्रक्रिया की तिथि घोषित कर दी गई है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी की वेबसाइट पर आवेदन लिया जाएगा। 18 से 35 वर्ष के स्नातक अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 9 अक्टूबर तक चलेगी। 10 अक्टूबर तक शुल्क जमा होगा। 12 अक्टूबर तक आवेदन का प्रिंट ले सकेंगे। इसमें मेरिट के आधार पर प्रवेश मिलता है। हाई स्कूल, इंटर और स्नातक के अंकों के गुणांक से मेरिट बनेगी। मेरिट के आधार पर 16 अक्टूबर को रैंक जारी की जाएगी। 17 से 30 अक्टूबर तक मेरिट के आधार पर काउंसलिंग और विद्यालय आवंटन होगा। 13 नवंबर को प्रथम चरण के अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जाँच और प्रवेश प्रक्रिया पूरी होगी। रिक्त सीटों के सापेक्ष द्वितीय चरण की काउंसलिंग 20 नवंबर से 1 दिसंबर तक होगी। 10 दिसंबर तक द्वितीय चरण की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। 12 दिसंबर से प्रशिक्षण शुरू हो जाएगा। अगली सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने रविवार को लखनऊ में आयोजित स्टाफ नर्स आयुर्वेद महिला पुरुष 2023 और स्टाफ नर्स यूनानी 2023 प्रारंभिक परीक्षा की उत्तर कुंजी मंगलवार को जारी कर दी, जो 16 सितंबर तक उपलब्ध रहेगी। उप सचिव धर्मेंद्र कुमार त्रिपाठी ने अभ्यर्थियों को सलाह दी है कि वेबसाइट पर प्रश्न और उनके उत्तर देख लें। यदि कोई विसंगति हो तो साक्ष्य के साथ आयोग कार्यालय में 17 सितंबर की शाम पाँच बजे तक जमा कर दें। और अब बात करेंगे बिहार में सभी सरकारी विद्यालयों में शिक्षकों की तस्वीर लगाई जाएगी। राज्य के सभी सतहत्तर हजार आठ छप्पन सरकारी विद्यालयों में कार्यरत सभी शिक्षकों की तस्वीर टंगेगी। विद्यालयों में शिक्षकों की तस्वीर फ्लैक्स पर प्रदर्शित की जाएगी। इससे विद्यालयों में पढ़ने वाले बच्चों और उनके अभिभावक पदस्थापित शिक्षकों को जान सकेंगे। इस संबंध में शिक्षा मंत्रालय ने आदेश दिया है। यह आदेश सभी सरकारी प्रारंभिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए हैं। इन विद्यालयों में पदस्थापित शिक्षकों की तस्वीर फ्लैक्स पर प्रदर्शित करने को लेकर केंद्र सरकार ने बिहार सरकार से रिपोर्ट भी मांगी है। केंद्र सरकार के आदेश के मद्देनजर शिक्षा विभाग की ओर से मंगलवार को सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी किया गया है। यह निर्देश बिहार शिक्षा परियोजना परिषद यानी बीईपी के राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी रंजन सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों यानी बीईओ और जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों डीईओ को दिया है। इसमें कहा गया है कि शिक्षा मंत्रालय द्वारा सरकारी प्रारंभिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों का फोटो फ्लैक्स पर प्रदर्शित करने से संबंधित अद्यतन प्रतिवेदन की मांग की गई है। निर्देश में डीईओ और डीपीओ से कहा गया है कि 13 सितंबर तक अनिवार्य रूप से बीईपी को यह प्रतिवेदन उपलब्ध कराएँ कि कितने प्रारंभिक माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों का फोटो फ्लैक्स पर प्रदर्शित किया गया है। इसके लिए जिलों को फॉर्मेट भी दिया गया है। सभी अड़तीस जिलों में सरकारी विद्यालयों की सूची के हिसाब से शिक्षकों की तस्वीर फ्लैक्स पर प्रदर्शित करना अनिवार्य है। इसलिए शिक्षा विभाग ने जिलेवार विद्यालयों की सूची भेजी है। इसके साथ ही विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित खबरों का सिलसिला समाप्त हुआ, जिनका सीधा सरोकार आपसे है। वीडियो अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार जुड़े हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि भर्ती और रोजगार से संबंधित सभी सूचनाएँ आपको समय पर मिलती रहें। जय हिंद।